जय श्री राम। मित्रों, सौम्यता सरलता के शिखर पुरुष श्री राम भगवान हमारे आराध्य हैं। मैं डॉक्टर रागिनी सिंह आज अपने आराध्य के महिमा में कुछ आपको बताना चाहती हूँ। सौमनस्य, सौहार्द, परोपकार, कृतज्ञता आदि गुणों को योग एवं संकल्प से धारण करना और उनकी उपासना करना राम भक्ति का प्रभावी सूत्र है। ज्ञान के माध्यम से जो स्थिति चरम साधना के बाद प्राप्त होती है, राममय होने पर वो सहज ही दिखाई देती है। राममय होने का अर्थ उन दिव्यताओं से युक्त होना है जिनसे रामत्व पर भाषित होता है। आध्यात्मिक धरातल पर नाम रूप लीला धाम को सच्चिदानंद विग्रह स्वीकारा गया है, अतः इनमें निष्ठा होना राममयता है। चारित्रिक और सामाजिक धरातल पर श्री राम तत्व से अभिव्यंजित गुणों का उपासक होना और उनका पालन करना राममय होना है। सौमनस्य, सौहार्द, परोपकार, कृतज्ञता आदि गुणों को योग एवं संकल्प से धारण करना और उनकी उपासना करना राम भक्ति का प्रभावी सूत्र है। भगवान राम स्वयं कहते हैं, सब मम प्रिय सब मम उपजाए, अतः समस्त भूत राममय हैं। जिस दिन आध्यात्मिक तल पर यह चिर संबंध स्वीकृत सिरोधार्य होता है, उस दिन से राममय होने की असाधारण अनुभूति होती है। श्री राम में सृष्टि को संयोजित नियंत्रित कर लेने का असीम सामर्थ्य है, क्योंकि वे परमात्मा के अवतारी हैं। जिनके पैर के अंगूठे से गंगा प्रकट हुई, वही भगवान एक केवट से नाव की याचना करते हैं। समाज जिसे अच्छी दृष्टि से नहीं देखता, भगवान उस केवट के सामने याचक बन खड़े हैं। ऐसी सौम्यता, सरलता भगवान श्री राम में निरंतर दृष्टिगोचर होती है। भगवान श्री राम ने समाज के समस्त वर्गों को गले से लगाकर राम राज्य की आधारशिला रखी। वनवास में समस्त वनवासियों को अपूर्व प्रेम दिया। भगवान राम से मिलने गए भ्राता भरत से वनवासी कहते हैं कि श्री राम हमारे परिवार के हैं, वो हमारी तरह ही जीवन यापन करते हैं। निश्चित रूप से वे समाज में समरसता स्थापित करने वाले श्रेष्ठ श्रेष्ठतम दूत भी हैं।
तत्वतः चराचर के नायक और अनेक राक्षसों को सबक सिखाने वाले श्री राम मैया सबरी के बेर खाकर तृप्त हो जाते हैं। चौदह वर्ष के वनवास के उपरांत अयोध्या लौटे श्री राम से मैया कौशल्या ने पूछा कि सबसे अच्छा भोजन कहाँ मिला? तो श्री राम सजल नेत्रों से बोले कि माँ, सबसे अच्छा भोजन यदि किसी ने दिया तो वो मैया सबरी ने दिया। मित्र यदि कोई मिला तो वो केवट मिला। भाइयों से भी ज़्यादा प्रेम करने वाला यदि कोई मिला तो वे बंदर और भालू हैं। विचार करने का प्रश्न है कि साक्षात परमात्मा इस जगत में आकर इतने सहज और सरल हो जाते हैं कि जीव परमात्मा के सन्निकट जाने की जिज्ञासा प्रकट करता है। भगवान श्री राम हर पल मानवता की सर्वोच्च मर्यादा में ढलने के लिए बराबर अनुप्रेरित, अनुप्राणित करते हैं। भगवान श्री राम का जीवन पर प्रभाव अद्भुत है। ऐसा कहते हैं कि जीवन बिना श्री राम नाम के सार्थक ही नहीं है। जब जब मनुष्य या इस संसार को कठिनाई का अनुभूति हो तो भगवान श्री राम ही नैया पार लगाते हैं। तो मित्रों, राम जन्मभूमि शिलान्यास की सबको बहुत बहुत बधाई और आपने हमारे विचारों को सुना। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत।